सो हेलो एवरीवन, अब हम डीप Foundation के जो दो टाइप हैं, Pile और well foundation, उनके बारे में डीप में समझ लेते हैं, डिस्कस कर लेते हैं। तो basically pile foundation, pile foundation क्या होता है और किस तरीके से वर्क करता है, क्यों नीड होती है हमें Pile foundation बनाने की। तो Pile foundation जो है ये टाइप है आपका डीप Foundation का। किस चीज का टाइप है आपका? डीप Foundation का टाइप है। एक्चुअली में ये जो सिलेंड्रिकल लॉन्ग सिलेंडर या सिलेंड्रिकल कॉलम है, ये हम क्रिएट करते हैं किसी ग्राउंड सरफेस के नीचे। यहाँ पे आप चाहें तो इसे ग्राउंड लेवल ले लीजिएगा। तो ये ग्राउंड लेवल के नीचे आप देख पा रहे हैं इस तरीके की क्या है कि सिलेंड्रिकल शेप में लॉन्ग कॉलम्स को हमने क्या करा है, क्रिएट करा है। ये लॉन्ग कॉलम क्या कर रहे हैं, ग्रेटर डेप्थ को अचीव कर रहे हैं। कैसी डेप्थ को अचीव कर रहे हैं? ग्रेटर डेप्थ को अचीव कर रहे हैं। अगर आप इनकी डेप्थ को देखें तो ये काफी डेप्थ तक जा रहे हैं। ये डिपेंड्स करती है, ये जो डेप्थ है ये डिपेंड्स करती है टाइप ऑफ लोडिंग पे कि कितनी लोडिंग आ रही है। तो डेप्थ ऑफ Foundation अगर हम निकालना चाहें तो ये रैनकाइंस फॉर्मूले के हिसाब से P upon W one minus sine phi upon one plus sine phi का होल स्क्वायर से हम निकाल सकते हैं। तो डेप्थ ऑफ Foundation आपको पता चल जाएगी। तो बेसिकली अब ये जो Pile है, ये फाइल Pile क्या कर रही है, एक ग्रेटर डेप्थ में जाके आपकी स्ट्रेंथ को अचीव कर पा रही हैं। अच्छा, ये जो Pile है ये किसी भी एक मटेरियल की हो सकती हैं, वुडन की आपको देखने को मिल सकती हैं, स्टील की, ठीक है, वुडन, स्टील, या फिर आपको कंक्रीट में आरसीसी, कास्ट इन सीटू, इस तरीके के मटेरियल की आपको ये पाइल्स देखने को मिल सकती हैं। ये जो पाइल्स हैं ये एंड बेयरिंग पाइल्स हैं। तो ये जो पाइल्स हैं, अगर Pile हैं, अगर आप इन्हें देखें तो ये फ्रिक्शन Pile कहलाएंगी। तो इस तरीके से इनमें अपोजिट क्या हो रहा होगा, ग्राउंड से फ्रिक्शन डेवलप हो रहा होगा। ये दो केस बन सकते हैं, एक तो ये फ्रिक्शन Pile का केस बन सकता है और दूसरा आपका जो है वो हार्ड स्ट्राटा अगर कहीं पे हुआ तो बेयरिंग Pile हो सकती है। वो कैसी Pile कहलाएंगी आपकी, बेयरिंग। तो ये आपकी फ्रिक्शन Pile हो गई। ऊपर की तरफ इन Pile को हमने एक Pile कैप की मदद से क्या कर रखा होगा, पैक कर रखा होगा। कई बार ये जो वुडन के मटेरियल में, अगर ये Pile किस मटेरियल में होती है, वुडन मटेरियल में होती हैं, तो वुडन का मटेरियल नीचे मिट्टी के साथ या फिर पानी वाली स्पेस में अगर हम यूज कर रहे हैं तो वहां पे ये नीचे वाला हिस्सा खराब हो सकता है। तो इसके लिए हम शू, यहाँ पे एक शू भी हम क्रिएट कर देते हैं। मैं थोड़ा अट्रैक्टिव सा बना देता हूं उसे।
इस तरीके का हम शू क्रिएट कर देते हैं, जो हम कहाँ पे इसको फिक्स करते हैं, उस पर्टिकुलर प्लेस पे हम वहाँ पे फिक्स करते हैं जहाँ पे आपको कि ये pile है, इसके नीचे इस तरीके का शू भी आप क्या कर सकते हैं, लगा सकते हैं। ये शू जनरली स्टील का बना हुआ होगा जिससे ये वुडन pile नीचे से खराब ना हो, ठीक है। अब ये जो आपने यहाँ पे देखा ये फ्रिक्शन है, ये फ्रिक्शन pile है। इनके अलावा अगर ये फ्रिक्शन नहीं हो रहा होता और कोई अंडुलेशंस वाली जगह होती तो हम इन pile को नीचे तक रखते। और ये फिर अभी ये जो पहला केस है यहाँ पे आपको ये फ्रिक्शन pile का केस देखने को मिल रहा है, ठीक है। और अगर इस तरीके का केस ना होता और नीचे हार्ड स्टार्टा हमें कहीं पे मिल रहा होता और अनइवन सी जमीन होती तो हम वहां पे इस तरीके की अगर pile प्रोवाइड कर रहे थे तो वो बेयरिंग pile भी हो सकती थी। वो आपकी कैसी pile कहलाती, बेयरिंग pile कहलाती, ठीक है। तो ये बेसिकली pile foundation, एक तो आपकी स्ट्रेंथ इसकी अच्छी होती है, दूसरा ये हायर डेप्थ में जाता है तो स्टेबिलिटी इसकी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। वुडन, स्टील, कंक्रीट, आरसीसी इन मटेरियल्स का बनाया जा सकता है। और ये pile जो है ये एक तरीके की आपकी सिलेंड्रिकल शेप में लॉन्ग कॉलम्स होंगे जिन्हें हम क्रिएट करते हैं। तो ये हो गई आपकी pile foundation. अब अगली हम देखते हैं well foundation क्या होता है। तो ये जो well foundation है आपका, ये well foundation भी डीप Foundation का ही टाइप है, लेकिन जब आपको लार्जर कहीं ये जो well foundation जो आपका होता है ये लार्ज डायमीटर का होता है और हाई लोड बेयरिंग कैपेसिटी, सबसे अधिक लोड बेयरिंग कैपेसिटी अगर हम देखें तो इसी की होती है। जनरली हम ब्रिज के केस में जो बड़े-बड़े ब्रिज होते हैं पानी वाली जगह पे हम इस तरीके का Foundation प्रोवाइड करते हैं। तो लार्ज डायमीटर का आपने देखा होगा इस तरीके से एक कॉलम्स क्रिएट हम कर देते हैं और ये कॉलम्स या ये well foundation जो है आपका हाई लोड बेयरिंग कैपेसिटी, इनकी भार सहनशील क्षमता सबसे ज्यादा होती है और लोड को लेके ट्रांसफर कर देते हैं टू द ग्राउंड सरफेस, जिससे इनकी स्टेबिलिटी का जो फंक्शन है वो सबसे ज्यादा होता है। और ये जो Foundation है ये मुगल काल से, रोमन काल से बनते हुए चले आ रहे हैं। तो well foundation आपका सबसे हैवीएस्ट लोड को लेने के लिए कैपेबल है और ये एक कुएं नुमा आकृति या आप कह सकते हैं एक लार्ज डायमीटर का आप सिलेंडर इसको क्रिएट करते हैं जिसकी बेयरिंग कैपेसिटी क्या होती है, सबसे ज्यादा हाई होती है। ये जनरली ब्रिज के केसेस में आप क्या को देखने को मिलते हैं, that is called your well foundation. तो थैंक यू सो मच.